नमस्कार दोस्तों, Easy Law Ocean में आपका फिर से स्वागत है। मैं Advocate Deepak आज आपको बताऊंगा कि अगर एक एमएलए अपनी सीट पे इलेक्शन हार जाता है और उसकी जो पार्टी है अगर वो इलेक्शन जीत जाती है तो भी वो हारा हुआ candidate CM पद की शपथ ले सकता है, और वो किस कानून के किस प्रावधान के अंतर्गत CM बन सकता है और कितने समय के लिए रह सकता है, आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। दोस्तों, अभी रिसेंटली आपने देखा होगा कि बंगाल इलेक्शन में mamta banerjee अपनी ही सीट से जो है इलेक्शन हार गई, लेकिन वो CM candidate है और डिक्लेयर हुआ है कि वो 5 तारीख को जो है CM पद की शपथ भी ले लेंगे। तो ऐसा जो हमारे संविधान की सुंदरता है ये कि भाई एक candidate इलेक्शन हारने के बावजूद भी, अपनी सीट से हारने के बावजूद भी जो है वो CM पद की शपथ ले सकता है। दोस्तों, आर्टिकल 164 भारतीय संविधान का ये कहता है कि भाई कोई भी ऐसा, अ, व्यक्ति जो नॉन एमएलए है वो भी जो है एक Minister और एक CM की जो है पद की शपथ ले सकता है, लेकिन ये शर्त के साथ कि भाई वो सिर्फ 6 महीने के लिए जो है अपना ऑफिस होल्ड कर सकता है। 6 महीने के अंदर जो है या तो उसको 6 महीने की ख़त्म होने के बाद उसको वो अपना ऑफिस छोड़ना पड़ेगा, या फिर उसको 6 महीने के अंदर अंदर कोई दूसरी सीट से इलेक्शन जीतना होगा। तो दोस्तों, अभी mamta banerjee को जो है CM पद की शपथ लेनी है, तो उनके पास ये चारा रहेगा कि वो या तो वो जो है 6 महीने के अंदर अंदर अपना इल-, जो है ऑफिस वो छोड़ सकते हैं, या फिर किसी सीट से बाई इलेक्शन कंडक्ट करवा के वो सीट जीत के फिर जो है अगले 5 साल के लिए जो CM का पद है वो रख सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों। अगर आपको वीडियो में दी जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.